अपने पीछे देखो, देखने के लिए यहाँ पर हम word use कर रहे हैं look पीछे का मतलब यानि पीछे की तरफ का मतलब इंग्लिश में होगा behind behind और अपने मतलब you So, sentence क्या बन गया? Look behind you मेरे साथ साथ repeat कीजे ताकि आपकी pronunciation बेहतर होती जाए Look behind you Look behind you Look behind you Next sentence है यह बहुत प्यारा है अगर कोई छोटी चीज जैसे कोई dog या cat या बच्चा बहुत प्यारा हो तो हम उसके लिए English में word use कर सकते हैं adorable और यहाँ पर देखिए it's इसका मतलब है it is It is adorable और इसको हमने short करके contraction बना कर लिखा हुआ है जो के बनेगा it's यह वाला जो it's है इसका मतलब है यह है और एक और भी it's होता है जो के कुछ you है इस बगेर apostrophe के ठीक है जिसका मतलब होता है इसका जैसे इसका color ब्राउन है तो हम वहाँ पर कह सकते है its color is brown तो वो यह वाला it's होगा ठीक है यह बहुत प्यारा है इस अडॉरबल मुझे लगता है के या मेरा ख्याल है के को इंग्लिश में हम कुछ इस तरह से कहेंगे I think that I think that दोस्तों I think को हम के और तरह से भी कह सकते है यानि मेरा ख्याल है को मुझे तरीकों से इंग्लिश में कहा जा सकता है जिस पर हमने एक मुकमल वीडियो बनाई है जिसका link मैं description में दे दूँगा आप वो वीडियो लाजमी देखिएगा आगे बढ़ता है चो करना रहें, खबरदार रहें इसको हम इंग्लिश में कहेंगे stay stay alert alert stay alert stay alert अंदर मत जाओ don't go inside don't go inside तोगा सा फ्लुएंटली बोलते हैं don't go inside don't go inside यह फोन बहुत दिलकश है this phone is very attractive this phone is very attractive this phone is very attractive यह घड़ी प्यारी है this watch is beautiful this watch is beautiful मेरा कप कहा है where is my cup where is my cup यहाँ पर आप इसको इस तरह से भी कह सकते हैं यानि यहूं where is my cup where is my cup मैं बहतर महसूस कर रहा हूं I am feeling better I am feeling better I am feeling better वो बहुत बहादुर है he is very brave he is very brave मैं मस्रूफ हूं I am busy I am busy हंस ना बंद करो stop laughing stop laughing पुर सुकून हो जाओ ठंडे हो जाओ गुसा जाने दो calm down calm down गाड़ी चलाते हुए एहत्यात करो be careful while driving be careful while driving वो इतनी दिलकश लग रही थी इसको हम English में कहेंगे she was looking so charming she was looking so charming charming दिलकश मुस्कुराते रहो be cheerful be cheerful first साफ करो clean the floor clean the floor पहले ही अंधेरा हो चुका है it's already dark it's already dark क्या तुमने देखा? did you see? दोस्तों आप सोच रहे होंगे कि पहले हमने देखा का मतलब English में सीखा था look और अब हो गया देखा का मतलब see और देखा का मतलब watch भी होता है ठीक है? देखना मतलब watch तो see, look and watch इसमें क्या difference है? इसके लिए हमने आपके लिए एक अलग से वीडियो बनाई है जिसका link description में add कर दिया जाएगा वीडियो देखिए और अपनी confusions को clear कर लिजे इम्तिहान बहत मुश्किल था about the, about the party, I am very excited about the party, ये मुंसिफाना नहीं था, यानि ये बात ठीक नहीं, this was not fair, this was not fair, अब was not को हम fluently बोलने के लिए कुछ यों भी कर सकते हैं, wasn't, this wasn't fair, this wasn't fair, मैं ठीक हूँ, I am fine, I am fine, तुम इतने नाजुक क्यों हो, why are you so fragile, why are you so fragile, मजाग बहुत मज़ेदार था, मजाग बहुत ही, अच्छा था, यानि लतीफे की बात हो रही हैं यहां पर, the joke was very funny, the joke was very funny, वो दोस्ताना है, he is friendly, he is friendly, उनका खानदान अच्छा है, their family is good, their family is good, वो बहुत प्यारी लग रही थी, she was looking gorgeous, she was looking gorgeous, सिहत मन रहें, यानि आपकी सिहत अच्छी रहें, आप किसी के लिए best wishes दे रहे हैं, stay healthy, कुछ लोग इसको healthy बोलते हैं, यानि यहाँ पर d का sound देते हैं, जो के बिलकुल गलत है, आपने यहाँ पर th का sound देना है, जो के बनेगा healthy, healthy, stay healthy, दूसरों के लिए मददगार बनें, दूसरों की मदद क्या करें, be helpful to others, be helpful to others, यहाँ पर P को हलका सा pronounce कीजेगा, क्योंकि अगर आप इस पर जादा जोर देंगे, तो आप इसको ठीक तरह से pronounce नहीं कर पाएंगे, यानि आपकी fluency disturb हो जाएगी, मैं बहुत भूका हूँ, I am very hungry, I am very hungry, आज मेरे पास बहुत जरूरी काम है, यानि आज मैंने बहुत जरूरी काम करना है, I have, जिसको हमने short करके बोला है, I have very important work today, I have a very important work today, I have a very important work today, मासूम बनने की कोशिश मत करो, don't try to be innocent, don't try to be innocent, आपको इतनी जलन क्यों हो रही है, why are you so jealous, why are you so jealous, मेरा मूड खुश्गवार है, मेरा मूड बहुत अच्छा है, I have a jolly mood, I have a jolly mood, अली बहुत शरारती है, अली is very naughty, आपने एक अच्छा लिबास पहना है, आपने अच्छा ड्रेस पहना हुआ है, you are wearing a nice dress, you are wearing a nice dress, दर्वाजा खोलो, open the door, open the door, वो बहुत गरीब लोग है, they are very poor people, they are very poor people, मुझे तुम पर फख्र है, I am very proud of you, I am very proud of you, तुम बहुत बेवकूफ हो, you are very silly, you are very silly, वो दिल से मुस्कुराई, she smiled warmly, she smiled warmly, मेरी हफ़ता बार छुटी है, I have a weekly off, मुझे महाना तन्खा मिलती है, I get a monthly salary, हमें सालाना बोनस मिलता है, we get a yearly bonus, समयदारी से बात करें, talk wisely, उसने शानदार कारकरदगी का मुझाहरा किया, she performed wonderfully, she performed wonderfully, मैं एरपोर्ट की तरफ जा रहा हूँ, I am going towards the airport, I am going towards the airport, मैं बाहर के मुल्क पढ़ता हूँ, I study abroad, I study abroad, बाहर इंतजार करें, wait outside, wait outside, सीड़ी के नीचे उतरो, go downstairs, go downstairs, वो पास में ही रहते हैं, they live nearby, they live nearby, बाहर जाओ, get out, get out, मेरा कहीं और कारुबार है, I have business elsewhere, यहाँ पर आप इसको आफ भी कर सकते हैं, ठीक है, I have business elsewhere, कहीं मत जाओ, don't go anywhere, don't go anywhere, मैं पूरी तरह से मुत्विक हूँ, I am fully satisfied, मैंने तक्रीबन कर लिया, I almost did it, I almost did it, मैं बहुत थक गया हूँ, I am extremely tired, बहुत जादा थक जाने के लिए, हम word यूज करते हैं, worn out, ठीक है, यह भी कहा जा सकता है, यह पूरी तरह तुम पर मुनहसिर है, यह बहुत अच्छा है, this is too good, this is too good, अब बहुत अच्छे लग रहे हैं, you are looking very good, बस यहाँ से चले जाओ, just go from here, just go from here, मैं मुश्किल से ही उसे जानता था, यानि बहुत कम जानता था उसके बारे में, I barely knew him, I barely knew him, यहाँ पर knew, no की second form आवी, ठीक है, क्योंकि sentence था past tense का, okay, क्या यह काफी है, is it enough, is it enough, is it enough, वो उसकी बहुत आरीफ करते हैं, they admire her deeply, they admire her deeply, मैं पूरी तरह से मुत्तफिक हूँ, I agree completely, I agree completely, मैं काफी मस्रूफ हूँ, I am quite busy, I am quite busy, मैं पिछले महीने यहाँ आया था, I moved here last month, I moved here last month, यहाँ आया था मतलब shift होने की बात हो रही है, कहीं और से यहाँ पर पके पके आ जाने की बात हो रही है, कल मिलते हैं, see you tomorrow, आपका पिछला हफ्ता कैसा रहा, How was your last week, बाद में मिलते हैं, See you later, उसे अभी बुलाओ, मुझसे कभी बात मत करना, Never talk to me, Never talk to me, जी दोसों यह थे हमारे 77, बिलकुल short English sentences, जिनकी हमने अच्छी तरह से pronunciation की भी practice की, और उर्दू से English में वो बात कैसे करनी है, यह भी सीखा, This is it for today, we'll be talking in the very next video, See you next time.